हेलो दोस्तों नमस्कार आपका स्वागत करती हूँ डिन पी इंडिया में इस वक्त की दस बड़ी खबरों से हम आपको रूबरू कराएंगे तो आजे शुरुवात करते हैं खबरों का सलसिला प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने मंगलवार को असम नागालेंड त्रिपूरा सिक्तिम मनिपूर मेघाले अरुनाचल प्रदेश और मिजोर्रम के मुख्य मंत्रियों के साथ विडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये बातचित करेंगे देश में फिलाल दूसरी लहर खत्म नहीं हुई है और पीयम लगातार क्रोणा पर बैठ़क कर रहे हैं सभी से क्रोणा के स्थिति पर नज़र रखने और गमभीरता से लेने के निर्देश दिये गयें थे अब कल पिये मोदी कुल आठ राज्यों के मुख्य मंतरियों से राज्यों में कोविड-19 की स्थिती पर रिपोर्ट लेंगे प्रिधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने सुमवार को कहा है कि कृषी छेतर में फसल काटनी के बाद क्रांती की जरूरत है इसमें उत्पादन में व्रिधी देखी जा रही है प्रिधान मंतरी मोदी ने कहा है कि मेहनती किसानों ने कोविड-19 महामारी की अद्भूत पूर्ण चुनावती के वावजूद जिन्सों का रिकॉर्ड उत्पादन किया है साथ ही सरकार का ध्यान युवाओं को प्रोत्साहित करने और क्रिशी शेत्र से जुड़े स्टार्ट अप को बढ़ावा देने पड़ है पुर्व के कैथोलिक और बलंकारा और्थोडॉक्स सीरियन चर्च ऑफ इंडियन यानी M.O.S.C के प्रमुख बेसीलियस मार्थोमा को लोज दूर्तिय का लंबी बिमारी के बाद सोमवार को निधन हो गया है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने उनके निधन पर दुख व्यक्त किया है राजपुरा में बीजेपी की बैठक के दौरान किसान के विरोध प्रदर्शन ने देर रात हिंसक रूप ले लिया किसानों ने भाजपा के जिला सचीव डॉक्टर अजय चौदरी और अन्य नेताओ और उनके परिवार को घर में बंधक बना दिया और घर की बिजली काट दी देर रात हाई कूट को भाजपा नेताओं को मुक्त के आदेश देने पड़े इसके बाद पुलीस ने किसानों पर लाठी चार्ज किया और भाजपा नेताओं को मुक्त कराया इस बीच पुलीस ने तीन ग्यात लोगों के सहीत एक्सोपचास अग्यात प्रदर्शन कारी किसानों पर केस दर्च कर लिया है लोकसभा ध्यक्ष ओमबिर्डा ने कहा है कि संसत का मौनसुन सत्र 19 जुलाई से आरंब होगा और 13 अगस्तक चलेगा बतारे कि इस घोषना से पहले संसत का मौनसुन सत्र शुरू होने की तैयारी को लेकर उपिराश्टपती और राजसभा के सभा पदी एम वैंकिया नाइडू और लोकसभा ध्यक्ष ओमबिर्डा के बाद संसत के आदमी मौनसुन सत्र की तैयारियों को लेकर विस्तार से चर्चा होई थी मौसम विभाग ने उतर प्रदेश के कई इलाकों में सुमवार को भारी बारिश का अनुमान जताया है मौसम विभाग ने आज दिल्ली, हर्यान, उतराखन, चंडीगर, पंजाब और पशिम उतर प्रदेश में भारी बारिश का अनुमान जताया है हिमाचल प्रदेश के धर्मसाला में बादल फटने से छेतर में अचानक बाढ़ आ गई जिससे भागसु नाग शेतर के प्रेटन अस्थल में समपतियों को नुकसान पहुँचा है फोटो और वीडियो में साफ देखा जा सकता है किस इलाके में भारी जलजमाओं और पार्क किये गए वहनों और होटलों में पानी किस रफतार से बह रहा है पार्किंग में खड़ी कारे कागज के नऊ की तरह पानी के बहाँ में बहती हुई दिखाई दे रही है इसे बीच ग्रिह मंत्री अमिश शाहने सीम जैराम ठाकुर से हालातों का जायजा लेते हुए रहत कार्डियों के लिए NDRF की टीमें शिग्र रवाना कर दी और इस थिती पर खुद लगातार नजर बनाए हुए है वहीं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने भी माचल प्रदेश के धर्म शाला में बादल फटने और भारी बारिश पर चिंता व्यक्त की है राष्ट्रिय राजधानी में सुमवार को सोने और चान्दी की किम्टों में गिरावट देखने को मिली SDFC Securities के मताबिक दिल्ली में सोने के भाव में एक सो 79 रुपे प्रती 10 ग्राम की तूट देखने को मिली इससे शहर में सोने का भाव 46,700 96 रुपे प्रती 10 ग्राम पर रहे गया इससे पिछले सत्र में सोने का रेट 46,900 65 रुपे प्रती 10 ग्राम पर रहा था मौजुदा अफगानिस्तान सरकार और भारत के बिस संबंध बेहद मजबूत और मधूर है अफगानिस्तान के कई शिर्ष नेता समय समय पर भारत के दोरे पर आते रहते हैं इससे दोनों देशों के बेस संबंधों में गन्म जोशी का पता चलता है इतना ही नहीं भारत अफगानिस्तान में अर्बो डॉलर लागत वाले कई मेगा प्रोजेक्ट पूरे कर चुका है कुछ पर काम भी चल रहा है दुसरी और अफगानिस्तान सरकार पाकस्तान पर अपने यहां आतंगवाद को प्रायोजित करने का अरोप लगाता रहा है खुद्रा महंगाई यानि रिटल इंफलेशन 6.3 फिजट पर रही थी इस तरह कंज्यूमर प्रायम्स इंडेक्स यानि CPI पर आधारित महंगाई दर जुन में भी रिजर्ब बैंक के लक्षि से जाधा रही सरकार ने रिजर्ब बैंक को खुद्रा मुद्रा इस फिती को 2-6 फिजट के बीच सिमित रखने का लक्ष दिया है खबरों की और जानकारी के लिए देखते रहे है दिन पे इंडिया तब तक के लिए नमस्का